नमस्कार, मैं हूं कौशल। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ignou में किसी भी प्रकार का डाउट है आपको तो आप हमें कॉल मी फॉर ऐप के थ्रू हमसे बात कर सकते हैं। इसके लिए आपको आईडी दिया गया है Adarsh Kumar zero zero seven at the C M four. इस कॉल मी फॉर ऐप के थ्रू आप हमसे बात कर सकते हैं डायरेक्ट। किसी भी प्रकार का ignou में डाउट है, जैसे आपका मार्कशीट नहीं आया, आपका एडमिशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, आपका रिजल्ट अभी तक नहीं आया, आपके ग्रेड कार्ड में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो इससे रिलेटेड आप हमें डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आपको एडमिशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे आपका एडमिशन हुआ लेकिन आपको पता ही नहीं चल रहा है कि मेरा एडमिशन जो है वो कब तक valid है, और साथ में आपको आपने स्टडी सेंटर चेंज करवाया, रीजनल सेंटर चेंज करवाया, लेकिन आपको पता ही नहीं चल रहा है कि मेरा चेंज हुआ नहीं हुआ, तो आपको पता चल जाएगा इस वीडियो में। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको किसी भी गूगल में आपको लिखना पड़ेगा ignou admission स्टेटस। इसके बाद इसको सर्च करना पड़ेगा। जैसे ही आप सर्च करते हैं तो आपका जो है इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ignou स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम। आपको इसमें आपको इनरोलमेंट नंबर डालना पड़ेगा, जो भी आपका इनरोलमेंट नंबर है टेन डिजिट का या फिर नाइन डिजिट का। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, जो भी आपका प्रोग्राम है M C A, B C A, जो भी आपका है वो सब प्रोग्राम आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद आपको साथ में यहाँ पर कैप्चा भरना पड़ेगा। इसके बाद आपको सबमिट करना पड़ेगा। जैसे ही आप सबमिट करते हैं तो आपका जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो स्टूडेंट है वो बीसीए के स्टूडेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि सबसे पहले आपका एडमिशन स्टेटस रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेटस में आपको जब आप एडमिशन लिए हैं, किस साल में आपने एडमिशन लिया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जुलाई 2016 में ये स्टूडेंट एडमिशन लिए हैं और इनका जो कोर्स का वैलिडिटी डेट है वो वैलिड डेट जो है वो दो हज़ार बाईस है, मतलब जुलाई में लिए हैं 2016 में। इसके बाद आपको जून 2022 में इसका वैलिड डेट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीसीए जो होता है वो तीन साल का होता है। तो यहाँ पर आप 16 से 22 तक आप कर सकते हैं। अगर आप आपका वैलिड डेट ख़त्म हो जाता है तो आपको फिर से री एडमिशन लेना पड़ता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा लफड़ा है, तो उसके लिए भी हम आगे वीडियो बनाएंगे। फ़िलहाल यहाँ पर इतना ही जानिए। इसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस रहेगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो रहेगा। इसके बाद आपका कौन सा रीजनल सेंटर है वो भी रहेगा, आपका स्टडी सेंटर का कोड रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और साथ में सबसे बड़ा बात यह है कि आप यहाँ पर आप देख लीजिए कि आपने ignou में आप रीजनल सेंटर चेंज करवाए हों या फिर आरसी चेंज करवाए हों, यहाँ पर आपको साफ डिटेल्स में लिखा रहेगा कि आपने क्या चेंज करवाया है। तो ये स्टूडेंट जो है वह स्टडी सेंटर चेंज करवाए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका स्टेटस। अगर आपने भी अगर स्टडी सेंटर चेंज करवाया है और आपको पता नहीं चल रहा है तो आप यहाँ से आप रिक्वेस्ट को देख सकते हैं, स्टेटस को देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंट्रोल नंबर है, इसके बाद आप कब कर करवाए हैं वो डेट रहेगा, इसके बाद चेंज कहाँ पे करवाए हैं वो भी यहाँ पर लिखा रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले जो थे वह जीरो पाँच सौ सोलह में थे, इसके बाद नया जो ये चेंज करवाए हैं वह जीरो पाँच सौ चौदह सात में आ गए हैं। ये स्टडी सेंटर का कोड है, तो आप इस तरह से देख सकते हैं। इसके बाद साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो कोर्स है वो कितने सेमेस्टर का होता है, यहाँ पर आपको कितना बार आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, री रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, यहाँ पर आपको दिखाई दे देगा। और साथ में ये भी दिखाई दे देगा स्टेटस में कि आपको जो फर्स्ट सेमेस्टर में आपका जो भी admission हुआ है उसमें आपका कितना कोर्स पढ़ना है, कौन कौन सा कोर्स पढ़ना है, वहाँ पर आपको डिटेल्स में दिया रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी बीसीए के स्टूडेंट हैं वो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, तो सबसे पहले आपको इको वन पेपर पढ़ना पड़ेगा। बहुत सारे ये सब पेपर है, बी सी एस जीरो बारह, बी सी एस जीरो ग्यारह, एफ ई जी टू, ये सब कोर्स है। आप एक बार कोर्स को भी देख लीजिए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। साथ में यहाँ पर एक और ख़ास बात यह है कि आप अगर आप इस पोर्टल पे आते हैं तो यहाँ से आप डायरेक्ट ग्रेड कार्ड को भी चेक कर सकते हैं, टर्म एंड रिजल्ट को भी चेक कर सकते हैं, साथ में स्टडी मटेरियल को भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, हॉल टिकट भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप असाइनमेंट स्टेटस भी देख सकते हैं और यहाँ पर आप आपने एग्ज़ाम फॉर्म भरा है वो भी आप अपना यहाँ से स्टेटस देख सकते हैं। आप यहाँ पर स्टूडेंट ग्रीवियंस भी देख सकते हैं। स्टूडेंट ग्रीवियंस का मतलब हुआ कि ignou में आपको ignou में आपको किसी भी प्रकार का शिकायत है तो आप स्टूडेंट ग्रीवियंस से आप कर सकते हैं इस पोर्टल पे जाके। इसके बाद इसके लिए भी हम एक वीडियो बना देंगे, इससे भी आप देख सकते हैं। साथ में ignou स्टूडेंट मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, री एवोल्यूशन भी चेक कर सकते हैं, री रजिस्ट्रेशन भी यहीं से कर सकते हैं। तो इससे साफ पता चलता है कि एक पोर्टल से आप बहुत सारे पोर्टल पे जा सकते हैं। तो देख सकते हैं कि ये कितना खास पोर्टल है, आपको यहाँ से सारे स्टेटस पता चल रहे हैं। यहाँ पर एक और स्टूडेंट का बता दे रहे हैं कि ये देखिए कि इनका जो है ये भी एमसीए के स्टूडेंट हैं, वो आप देख सकते हैं। जैसा कि हमने बताया कि ये कब admission लिए हैं, सोलह में admission लिए हैं, जुलाई सोलह में, और ये इनका जो valid है कोर्स वो 2024 तक valid है। यहाँ पर आप देख लीजिए। इसके बाद ये सब कोर्स डिटेल्स है, कोर्स डिटेल्स देख सकते हैं। एमसीए में जो होता है तीन सेमेस्टर होता है, ऐसे भी दो सेमेस्टर होता है ignou में, पहले तीन सेमेस्टर होता था लेकिन अब दो सेमेस्टर ही होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने ये कोर्स के बारे में भी बता दिया है। इसके बाद यहाँ से आप मिनी पोर्टल पे जा सकते हैं। और साथ में इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये स्टूडेंट को देख लीजिए कि ये कितने बार अपना स्टडी सेंटर चेंज करवाए हैं और रीजनल सेंटर चेंज करवाए हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं कि तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये स्टूडेंट कितने बार जो है वो अपना स्टडी सेंटर और रीजनल सेंटर चेंज करवाए हैं। यहाँ पर ये आरसी चेंज करवाए हैं, स्टडी सेंटर चेंज करवाए हैं। One two three four five, पाँच बार छः बार ये रीजनल सेंटर से लेकर और स्टडी सेंटर तक चेंज करवाए हैं। तो इस वीडियो में यही सब था। अगर वीडियो पसंद आया तो सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करें जो स्टूडेंट को स्टेटस पता नहीं चल रहा है कि उनका स्टेटस वो कब एडमिशन लिए हैं और उनका कोर्स कब तक valid है। तो बस इस वीडियो में इतना है।